सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल सैमसंग और रियलमी की तरफ से। रियलमी का 6i जो आपको मिलता है पंद्रह हज़ार का, जिसमें आपको मिलती है छः जी बी की रैम। वहीं दूसरी तरफ दूसरा है सैमसंग का M31, ये आपको मिलता है साढ़े सोलह हज़ार का। इसके अंदर भी आपको छः जी बी रैम मिलती है। दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स की कीमत में सिर्फ पंद्रह सौ का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं और आपको कौन से लेना चाहिए। वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। चलिए देखते हैं साढ़े सोलह हज़ार में सैमसंग के साथ क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले आपको एक मिलता है मिनी बॉक्स, जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। कवर इसके साथ नहीं दिया गया, वो आपको अलग से ही खरीदना पड़ेगा। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। इसकी लेंथ नॉर्मल है, बाकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और इसके साथ आपको टाइप सी केबल मिल जाती है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिल जाता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। अब दोस्तों इसके अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक पंद्रह वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। ये सारा सामान दिया गया है सैमसंग के M31 के साथ साढ़े सोलह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको नॉर्मल ही दिए गए हैं। चलिए देखते हैं फिर भी अगर आप पंद्रह सौ रुपये और कम खर्च करते हैं रियलमी के 6i पे तो उसके साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं 6i को, इसमें भी आपको सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है ऊपर की तरफ, जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। बाकी दोस्तों इसके साथ आपको कवर दिया गया है काफ़ी अच्छी क्वालिटी में, इसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। इसकी लेंथ और क्वालिटी आपको दोनों और ज़्यादा अच्छी मिल जाती है सैमसंग की केबल से, और इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो डेटा केबल ज़्यादा बेटर है Realme 6i के साथ। आखिर में आपको रखा हुआ मिल जाता है ये वाइट कलर में चार्जर, जो काफ़ी हैवी चार्जर है। बिल्ड क्वालिटी इसकी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। अब दोस्तों इसके अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक 20 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर और ज़्यादा बेटर दिया गया है Realme 6i के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Realme 6i के साथ पंद्रह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में ज़्यादा बेटर Realme 6i ही है, क्योंकि चार्जर भी ज़्यादा बेटर है, डेटा केबल की क्वालिटी भी ज़्यादा अच्छी है और इसकी कीमत भी पंद्रह सौ रुपये कम है। तो इस चीज़ में ज़्यादा बढ़िया है Realme 6i Samsung के M31 से। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों मोबाइल्स में वैसे तो आपको प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन मिलता है, ग्लास डिज़ाइन दोनों में नहीं दिया गया। अगर गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन होती तो बहुत अच्छा रहता, क्योंकि इस वजह से आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। फिर भी दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स के जो कलर्स हैं उनमें आपको ज़्यादा बढ़िया कलर मिल जाता है Realme 6i का। वाइट कलर के साथ साथ इसमें आपको सिल्वर कलर का इफेक्ट दिया गया है जो बहुत अच्छा लगता है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो सैमसंग के M31 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे हैं पाँच पाँच मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा है बत्तीस मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ Realme 6i में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के।
इसका फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको Realme 6i में भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। फिर भी दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बेटर कैमरा है सैमसंग के M31 का। अगर आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है तो इन दोनों मोबाइल्स में सैमसंग ज़्यादा बढ़िया है। सैमसंग के M31 में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पे ही दिया गया है। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में फिर भी किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। डिज़ाइन को लेकर मुझे सिक्स आई ज़्यादा पसंद आया। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो M31 के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.4 इंचेस का और 6i के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है 6.5 इंचेस का। तो डिस्प्ले साइज़ में हल्का सा और बड़ा है 6i, बाकी ज़्यादा खास फर्क नहीं है। लेकिन दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर बहुत ज़्यादा फर्क है। 6i के अंदर आपको IPS display दी गई है और M31 के अंदर आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। बात करें दोस्तों यूजर इंटरफेस के बारे में तो यूजर इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। Realme 6i में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ सैमसंग के अंदर आपको यूजर इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। आप ऊपर और नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर भी आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। दोस्तों यूजर इंटरफेस के अंदर इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बढ़िया है सैमसंग का M31। चलाने में अंदर से यही मोबाइल ज़्यादा बेटर लगता है। बाकी 6i के अंदर आपको डिस्प्ले में ये खूबी मिल जाती है, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है। तो जब आप ऊपर नीचे स्क्रॉल करते हैं तो आपको ज़्यादा स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलता है 6i के अंदर। दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। 6i के अंदर आपको जो डिज़ाइन मिलता है डिस्प्ले का वो दिया गया है पंच होल कैमरे वाला, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है लेफ्ट साइड पर। लेकिन सैमसंग के अंदर आपको कॉमन नॉच वाला डिज़ाइन मिल जाता है जो थोड़ा पुराना हो गया। तो डिस्प्ले के डिज़ाइन के अंदर Realme 6i ज़्यादा अच्छा है। लेकिन दोस्तों बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्प्ले की क्वालिटी, डिस्प्ले के कलर्स, तो उसके अंदर कोई कॉम्पिटिशन नहीं है। M31 बहुत अच्छा है डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर। हालांकि डिज़ाइन और 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको 6i के अंदर खूबियाँ मिल जाती हैं डिस्प्ले को लेकर, लेकिन फिर भी दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वालिटी है जो सैमसंग में ही ज़्यादा अच्छी है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इन दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। दोनों मोबाइल्स में आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में पावर के बटन्स। बाकी दोस्तों 6i के अंदर फर्क ये है, फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको पावर के बटन के अंदर ही दिया गया है राइट साइड पर, सैमसंग की तरह बैक पैनल पर नहीं मिलता। तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स अलग हैं। ये आपकी पसंद की बात है कि आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पर पसंद है या फिर साइड में। ऊपर की तरफ आपको सैमसंग में नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉइड 10। ये चीज़ आपको दोनों में बहुत अच्छी मिल जाती है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो M31 के अंदर आपको बैटरी दी गई है छः हज़ार एम एच की और 6i के अंदर आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार तीन सौ एम एच की। इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर दोनों अच्छे हैं, लेकिन ज़्यादा बढ़िया है M31। इसके अंदर आपको एक दिन से ज़्यादा ही बैटरी बैकअप देखने को मिलता है अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं तो बैटरी के अंदर सैमसंग ज़्यादा अच्छा है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो M31 के अंदर आपको दिया गया है एक्सिनोस का nine six double one processor और 6i के अंदर आपको मिल जाता है मीडियाटेक का जी नाइन्टी टी प्रोसेसर। अब देखिए अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस ही अच्छी चाहिए, हैंग होने की दिक्कत आपको कम चाहिए, तो 6i इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा अच्छा है। लॉन्ग टर्म बेसिस पे देखा जाए तो 6i के अंदर आपको ज़्यादा स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी सैमसंग के कंपेरिजन में।
प्रोसेसर आपको ज़्यादा बढ़िया दिया गया है रियलमी के 6i में ही। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए कौन से नहीं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैटर ये करता है कि आपको रियलमी पे ज़्यादा भरोसा है या फिर सैमसंग पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। बाकी दोस्तों एक चीज़ का आप ख्याल रखिएगा, पंद्रह हज़ार में रियलमी के 6i में भी और साढ़े सोलह हज़ार में M31 में भी, दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको छः जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। चलिए बात कर लेते हैं आपको कौन सा लेना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले ज़्यादा, आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो आप सैमसंग का M31 खरीदिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा तो भी आप सैमसंग का M31 खरीदिएगा, यही मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, तो डिज़ाइन ज़्यादा बेटर है 6i का। वाइट कलर इसका बहुत अच्छा लग रहा है, आप Realme 6i लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, आपको हैंग होने की दिक्कत कम चाहिए तो भी आप 6i ही खरीदिएगा। प्रोसेसर इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। आखिर में दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी और मोबाइल का यूज़र इंटरफेस, तो आपको सैमसंग में ज़्यादा अच्छा मिलता है। इन दो चीज़ों के लिए आप सैमसंग खरीदिएगा। अब देखा जाए तो दोस्तों Realme 6i में दो खूबियाँ बहुत अच्छी हैं, एक तो बहुत अच्छा प्रोसेसर, दूसरा बहुत अच्छा डिज़ाइन। वहीं दूसरी तरफ सैमसंग में आपको चार खूबियाँ बहुत अच्छी दी गई हैं, अच्छा कैमरा, अच्छी डिस्प्ले, बहुत अच्छा यूज़र इंटरफेस और बहुत अच्छी बैटरी। अब देखा जाए तो ज़्यादा खूबियाँ सैमसंग के M31 में ही हैं, यही मोबाइल ज़्यादा बेटर है इन दोनों मोबाइल्स में। लेकिन अगर आपकी ज़रूरत की चीज़ प्रोसेसर और डिज़ाइन है तो आप 6i भी ले सकते हैं, कम कीमत में ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। और दोस्तों 6i का तेरह हज़ार वाला वेरिएंट भी आता है, जिसके अंदर आपको चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है। अगर आप वो वाला वेरिएंट लें तो आपके लिए और भी ज़्यादा बढ़िया रहेगा, वो मोबाइल और ज़्यादा सस्ता है। अब दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में देखा जाए तो दोनों मोबाइल्स अपनी जगह वैसे बहुत अच्छे हैं। मेरे लिए परफॉर्मेंस से ज़्यादा डिस्प्ले की क्वालिटी और यूज़र इंटरफेस ज़्यादा मैटर करता है, तो मुझे सैमसंग पसंद आया। आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा आपकी ज़रूरत के हिसाब से, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।